अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं सब लोग खैरियत से होंगे। आज की क्लास में हम लोग हाजिर हुए हैं Class 12th Urdu का Question Bank के साथ में। आप तमाम लोगों का काफ़ी ज़्यादा डिमांड आ रहा था Question Bank के लिए और डिमांड भी आप लोगों का सही था, डिमांड आप लोगों का लाजिमी था, क्योंकि बिहार बोर्ड में चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, टेंथ के एग्जाम हो या फिर ट्वेल्थ के एग्जाम हो, जितने भी क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आता है प्रीवियस ईयर बेस्ड पे ही क्वेश्चन पूछा जाता है। यानी जितने भी ईयर एग्जाम हो चुके हैं पूछा गया क्वेश्चन से ही हम लोगों का क्वेश्चन पेपर बनता है। अगर आप लोग ये तमाम क्लास को अच्छे से अच्छे ढंग से कर लेते हैं तो आपको एक नॉलेज भी, एक आइडिया भी हो जाएगा किस तरह से क्वेश्चन पूछा जाता है मेंस एग्जाम में, और फिर यहीं से आपके जो है सारे क्वेश्चन मेंस एग्जाम में बनेंगे। इसका कंप्लीट पीडीएफ नोट्स आपको एप्लीकेशन पे दे दिया जाएगा। पीडीएफ का फी काफी कम रखा गया है। Question Bank Class 12th Urdu के लिए आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। हमारे AS Urdu Education Official Aplication पे आप लोगों को इसका Question Bank जो है मुकम्मल तौर पर मिल जाएगा। अगर आप लोग प्रोवाइड करना चाहते हैं आज ही डाउनलोड कीजिए AS Urdu Education नाम से प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप लोग जो है Question Bank वाला कोर्स पे ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। बाकी जिन बच्चों को कोर्स ज्वाइन करने में किसी तरह की दुश्वारी आएगी या फिर परेशानी आएगी, आप लोग हमारे नंबर पे बिला झिझक कांटेक्ट कर सकते हैं, हमसे डायरेक्ट संपर्क कर सकते हैं, कॉल हो या फिर मैसेज हो। मैं नंबर लिख दे रहा हूं 950, आप लोग नोट्स कर लीजिएगा, ठीक है, या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। 9508214 7 और 60, इस नंबर पे कांटेक्ट करके आप लोग कंप्लीट नोट्स पीडीएफ या फिर कोर्स वगैरह के लिए भी आप लोग नॉलेज ले सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। या फिर नंबर भी चल रहा है आप लोगों का स्क्रीन पे 9508214760, इस नंबर से आप लोग राब्ता करके कंप्लीट नोट्स पीडीएफ को प्रोवाइड कर सकते हैं, Question Bank का हो या फिर कोर्स अगर आप लोग कोई भी ज्वाइन करना चाह रहे हो तो, ठीक है। तो आइए हम लोग आज की क्लास का आगाज करते हैं। आज की सेशन में हम लोग कवर करने जा रहे हैं ये 2019 का उर्दू का Question Bank, और ये काफी देखेंगे ना तो क्वेश्चन देखने के बाद आपको आइडिया लगेगा कि हर बार तो लगभग बिहार बोर्ड वैसा ही क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो बहुत ज्यादा फायदा और हेल्पफुल करने वाला है आप लोगों के लिए। आइए हम लोग क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला सवाल है सवाल नंबर एक, दर्ज ज़ैल में से नावल कौन है? आप लोग क्लास टेंथ में अगर अच्छे से पढ़े होंगे, चैप्टर नंबर टू में ही आप लोग पढ़े होंगे भाभी जान, इसके मुसन्निफ सोहेल अजीम आबादी हैं और यह एक अफसाना है। यहां से तो आप क्लियर हो गए कि यह नावल नहीं है। ज़हर इश्क आप लोग अगर Class 12th में भी अच्छे से पढ़ रहे हैं तो मसनवी ज़हर इश्क इसके मुसन्निफ का नाम है शौक लखनवी। पता ये चला कि ज़हर इश्क जो है ना यह एक मसनवी है, यह भी क्लियर हो गया। हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स में पढ़े थे बागो बहार, जिनके मुसन्निफ थे बागो बहार के मुसन्निफ मीर अमन दहलवी। क्या नाम है? मीर अमन दहलवी, चैप्टर नंबर सिक्स में पढ़े हैं। पता ये चला कि बागो बहार हम लोगों का ये एक दास्तान था, मसनवी नहीं है, ठीक है। अब ये जो है आपका तौबतुन नसू, क्लास टेंथ में ही पढ़े हैं आप लोग, तौबतुन नसू नाम से ये एक जो है ना नावल है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। कितने बच्चों को ऑलरेडी पता था कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ठीक है।
अब बढ़ते हैं हम लोग अगला सवाल, सवाल नंबर दो के तरफ। यहाँ पे आप लोगों का एक प्रैक्टिस भी हो रहा है और नॉलेज भी काफी ज्यादा मिल रहा है, इसलिए क्लास को मिस नहीं करना है किसी भी बच्चों को। अगला सवाल, सवाल नंबर दो है, सोहेल अजीम आबादी क्या थे? ऑप्शन आपके पास दास्तान गो यानी दास्तान गाने वाला या फिर दास्तान लिखने वाला, ठीक है, शायर थे या फिर अफसाना निगार थे या फिर नाकिद थे। ध्यान रखना सोहेल अजीम आबादी जो है ना, हालांकि शुरुआत में शायरी से ही फेमस हुए, मशहूर हुए, ठीक है, लेकिन ये जो असल में पहचान बनाया है उर्दू अदब में, उर्दू दुनिया में, तो अफसाना निगारी की वजह से इन्होंने कमोबेश लगभग 127 के तकरीबन 123 के तकरीबन करीब में जो है अफसाना लिखे हैं। तो इससे आप लोग आइडिया लगा सकते हैं ये जो है ना ये एक अफसाना निगार थे और अफसाना निगारी से ही अपना इस उर्दू अदब में जो है एक बड़ा फील्ड बनाया है इन्होंने। ऑप्शन बी आपका बिल्कुल परफेक्ट होगा। सोहेल अजीम आबादी क्या थे? अफसाना निगार थे, अफसाना लिखने वाले थे। अगला सवाल आता है तीन नंबर पे, ध्यान से देखना, फरार किसका अफसाना है? हालांकि ये सारा क्वेश्चन 2019 में जो पूछा गया है, लगभग बहुत सारा क्वेश्चन जो है ना टेंथ का टेंथ क्लास का क्वेश्चन से मैच हो रहा है, मतलब टेंथ के बुक से पूरा का पूरा क्वेश्चन लगभग मैच हो रहा है अब तक जो हम लोग पढ़ रहे पढ़ते जा रहे हैं। तो देखिएगा निगार अजीम, बेदी, कमर जहां और मोहम्मद मोहसिन। तो फरार किसका अफसाना है? मोहम्मद मोहसिन का है। किसका है? मोहम्मद मोहसिन। अफसाना फरार किसका, अफसाना फरार के मुसन्निफ कौन है? मोहम्मद मोहसिन है, याद रखिएगा आप लोग, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल आपसे पूछा गया है सवाल नंबर चार, भीमराव अंबेडकर कब पैदा हुए थे? ऑप्शन आपके पास अठारह सौ इक्यानबे, अठारह सौ बिरानबे, अठारह सौ तिरानबे। ऑप्शन हालांकि हम लोगों को यहीं जब मिल गया तो नीचे क्या ही देखना है, ऑप्शन नंबर ए पे क्लिक करेंगे, अठारह सौ इक्यानबे बिल्कुल परफेक्ट होगा, ठीक है, और अठारह सौ चौरानबे भी था ऑप्शन में, देख लीजिए। अब हम लोगों के पास सवाल आता है सवाल नंबर फिर, ध्यान से देखना, जज्बे इश्क किसकी मसनवी है? ऑप्शन है आपके पास मिर्जा नसीम, शौक लखनवी तो होगा नहीं क्योंकि अभी हम लोग आपको बताएं जहर इश्क नाम से जो हम लोग मसनवी देखे वो उसके मुसन्निफ हैं शौक लखनवी, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है जज्बे इश्क किसके मसनवी हैं, तो यह जो है ना मसहफी का मसनवी है। ऑप्शन और देख लीजिए मिर्जा नसीम, गालिब, तो ऑप्शन सी होगा बिल्कुल, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, छह नंबर सवाल आपके पास, हिजरत किसका इंशाइया है? ऑप्शन है आपके पास अहमद जमाल पाशा, जफर कमाली, रजा नकवी वाही, मुज्तबा हुसैन। तो हिजरत के मुसन्निफ के नाम है अहमद जमाल पाशा, जो कि चैप्टर नंबर फाइव से पूछा गया है। हिजरत के मुसन्निफ का नाम क्या है? अहमद जमाल पाशा, चैप्टर नंबर फाइव का नाम है हम लोगों का हिजरत, जो कि एक इंशाइया है, और अहमद जमाल पाशा एक इंशाइया लिखे हैं जिसमें खाना बदोश का तज़किरा किया गया है और लोग जो है हिजरत किस तरह से करते हैं, ये तमाम बातें जो है हिजरत में बताई गई हैं, बताए हैं कौन? अहमद जमाल पाशा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल सात नंबर पे, बागो बहार के मुसन्निफ कौन है, यानी राइटर लेखक का नाम क्या है बागो बहार के? ऑप्शन आपके पास सर सैयद अहमद खान, मीर अमन दहलवी, मौलाना हाली, मौलाना आजाद। अभी आपको बताए थे हमने कि बागो बहार ये एक दास्तान है, इस दास्तान में टोटल चार दरवेश यानी चार फकीरों की कहानी बयान किया गया है और एक बादशाह जिसका नाम है आजाद बख्त। टोटल पांच कहानियां हैं बागो बहार में। यह एक दास्तान की किताब है और दास्तान किसको कहते हैं, जिसमें जो है ना जिन्नात, भूत, परी, यानी एक अलग लेवल का कहानी लगे जो कि नाकाबिल यकीन हो, यानी लोग जो सुने उस कहानी को उसको जो है ना यकीन के काबिल ना हो। तो समझते हैं आप लोग जिन्नात और भूत पड़ी तो उन लोगों को एक अलग लेवल का ही शक्ति रहता है, ठीक है, जिसको हम लोग देख भी नहीं पाते हैं, वो एक अलग मखलूक़ात में है। तो आप लोग ध्यान रखना, इसका सही आंसर होगा बागो बहार के मुसन्निफ कौन है? मीर अमन दहलवी हैं, जो कि बागो बहार लिखे हैं। इसके वजह से इसको पाँच सौ रुपये इनाम भी दिया गया था और मीर अमन दहलवी जो है चालीस रुपये महाना इसको मिलता था। फोर्ट विलियम कॉलेज में ये जॉब किया करते थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें आप लोगों को अच्छे से याद रखना है। फोर्ट विलियम कॉलेज कोलकाता में है और जॉन गिलक्रिस्ट के इस पे ही जो है ये मीर अमन दहलवी ये किताब लिखे थे बागो बहार नाम से, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोगों को याद करते हुए रखना है। अगला सवाल आठ नंबर पे ध्यान से देखना, प्रॉमिस किसका अफसाना है? अफसाना का मतलब क्या होता है? किस्सा, कहानी, ठीक है। तो प्रॉमिस जो है ना, इनके मुसन्निफ का नाम है जिलानी बानो। हम लोग पढ़े थे प्रॉमिस करते हैं, चार बेटा होता है उसमें और चारों बेटा जो है अपनी माँ से प्रॉमिस करते हैं। प्रॉमिस करने के बाद जब माँ की वफात हो जाती है, इंतकाल हो जाती है, तो चारों बेटा जो है अपने अपने कामों में मशगूल रहते हैं, माँ को जो है कांधा नहीं देते हैं। ये प्रॉमिस जो करते हैं ये प्रॉमिस फेल हो जाता है चारों बेटों का। और हिंदुस्तान में आज जो कल्चर चल रहा है इस तरह का ही चल रहा है। तो फाइनली हम लोगों को आंसर देना है, प्रॉमिस किसका अफसाना है? तो जिलानी बानो का है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर नाइन, खेती किसकी नज्म है? खेती जो है ना ये किसकी नज्म है? अली सरदार जाफरी, अकबर इलाहाबादी, अमीक हनफी और यगाना चंगेजी। याद रखना अली सरदार जाफरी नज्म गुफ्तगू के मुसन्निफ हैं, ठीक है, ये चीज तो हम लोगों को पता है। बाकी अकबर इलाहाबादी के बारे में आप लोगों को पता होगा, बरके कलीसा के मुसन्निफ हैं। बाकी यगाना चंगेजी हैं। तो खेती के मुसन्निफ का नाम है अमीक हनफी। क्या है? अमीक हनफी, याद रखना आप लोग। अगला सवाल, सवाल नंबर दस, बर्क कलीसा क्या है? आपके पास ऑप्शन है अफसाना, जरीफाना नज्म, नावेल और इंशाइया। ये इंशाइया भी नहीं है, अफसाना भी नहीं है, नावेल भी नहीं है, तो जाहिर सी बात है ये आपका जरीफाना नज्म होगा। ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल परफेक्ट है। अगला सवाल ग्यारह नंबर पे, मुझे दिल की खता पर यास डॉट डॉट नहीं आता, मिसरा मुकम्मल कीजिए। बहुत बार हम लोग तर्ज के साथ इसको पढ़े हैं, जब बहुत बार पढ़ चुके हैं तो एक बार और सही सुनते सुनिएगा ध्यान से कि मुझे दिल की खता पर याश शर माना नहीं आता, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। तो हम लोगों को एक दो नंबर वाला क्वेश्चन पूछ देता है और कहा जाता है कि मुझे दिल की खता पर याद शर्माना नहीं आता, पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। इस शेर की तशरीह करें तो आप लोग तशरीह किस तरह से करेंगे, याद से और ध्यान से सुन लेना आप लोग। सबसे पहले आप लोग लिख लेंगे मुंदरजा बाला शेर के मुसन्निफ का नाम है यास यगाना चंगेजी। यास यगाना चंगेजी इस शेर के जरिए कहना चाहते हैं कि मुझे अपने जो मैं खुद से खता करता हूं उस खता पे जो है मुझे शर्मिंदगी कौन चीज की, मैं उस खता को एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन अगर किसी दूसरे की सजा या फिर किसी दूसरे की खता मेरे ऊपर अगर दोगे ना तो उस चीज को हम बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे या फिर बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। इसलिए कहते हैं कि पराया जुर्म अपने नाम लिखवाना नहीं आता। इस तरह से आप लोग लिख लेंगे, दो नंबर मिल जाएगा भाई। यहां से आप लोगों का तीन नंबर फिक्स हुआ एक क्वेश्चन से, ग्यारह नंबर क्वेश्चन। तो याद रखना, मुझे दिल की खता पर याज डॉट डॉट नहीं आता, मिसरा मुकम्मल कीजिए। आप लोग बताएंगे कि इसके मुसन्निफ का नाम है याज शेगाना चंगेजी, मिसरा हम लोग करेंगे यहाँ पे शर्माना लगाएंगे, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं सवाल नंबर बारह, गमे अरशद किसका लिखा हुआ है कता तारीख, यानी गमे अरशद जो है ना ये किसका लिखा हुआ कता तारीख है, सब लोगों को पता है। ऑप्शन देखते हैं, अता काकवी, मीर अनीस, अमीक हनफी और जमील मजहरी। तो एक ही हम लोगों के पास जो है ना कता तारीख, हालांकि दो कता तारीख है, लेकिन गमे अरशद के मुसन्निफ का नाम है अता काकवी, जिन्होंने अपने चौंतीस साल बेटे के ऊपर जो है लिखे थे। चौंतीस साल उम्र के बाद जो है उनका बेटा का इंतकाल हो गया था, उसी के मौत पर उसी के गम की यादों में जो है गम अरशद नाम से एक कता तारीख लिखे हैं, जिनके राइटर मुसन्निफ का नाम है अता काकवी, याद रखना आप लोग। अगला सवाल तेरह नंबर पे, फसाने अजाइब क्या है? फसाने अजाइब जो है ना ये क्या है? दास्तान है, अफसाना है, नावल है और मवा मवान है। तो याद रखना सभी बच्चे, एक है आपका फसाना अजाइब, फसाना अजाइब, और एक एक का नाम है मीर अमन दहलवी जो लिखे हैं आपका दास्तान, दास्तान बागो बहार। ये दो दो ही दास्तान है हमारे निसाब में, एक फसाने अजाइब और मीर अमन दहलवी का क्या नाम है उस दास्तान का बागो बहार। ये दोनों दास्तान हमारे निसाब में है। तो फसाने अजाइब के मुसन्निफ का नाम है रजब अली बेग सरवर या फिर सरूर भी कह सकते हैं। फसाने अजाइब ये क्या है, किस कैटेगरी में आता है? तो दास्तान के कैटेगरी में, ऑप्शन ए पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल परफेक्ट होगा। चौदह नंबर सवाल, आवारा किस आ, किस शायर की तख्लीक है? ठीक है, तख्लीक का मतलब राइटर या फिर आवारा, नज्म आवारा जो है उनके मुसन्निफ का नाम क्या है, उसको कौन लिखे हैं, उस चीज के बारे में आपसे पूछा जा रहा है। ऑप्शन देखते हैं हम लोग, फैज, साहिर, मिजाज और हर हरत। तो सही आंसर होगा आपका मिजाज लखनवी। मिजाज लखनवी जो है ना इश्क और मोहब्बत में उस तरह से गुमराह हो जाते हैं, उस तरह से गलत रास्ता इख्तियार कर लेते हैं कि वो एक रोडों पे, सड़कों पे इधर उधर तो रहते ही हैं, लेकिन उस तरह का वो जो है नज्म वगैरह भी बहुत सारे लिखे हैं। और एक दफ़ा आखिरी वक्त क्या होता है कि शराब खाने के छत पर जाता है और वहीं से उसकी जो है ना दिमाग की नस फट जाती है और उनकी इंतकाल वहीं से हो जाती है। उसको लड़की जो है ना मोहब्बत को एक्सेप्ट नहीं करती, उसी चीज में जिंदगी भर वो इश्क और मोहब्बत में ही डूबे हुए उसके आखिरकार में उसके इंतकाल हो जाती है। फाइनली हम लोग मानेंगे कि आवारा, आवारा से ही पता चलता है कि मिजाज लखनवी इनके मुसन्निफ होंगे, क्योंकि मिजाज लखनवी ही नज्म आवारा के मुसन्निफ है, ठीक है ना।
याद रखेंगे आप लोग। अगला सवाल पंद्रह नंबर पे, मिर्जा फरहतुल्लाह बेग के उस्ताद का नाम बताइए। मौलाना हाली नजीर अहमद, सर सैयद अहमद खान और शिबली नुमानी। तो मिर्जा फरहतुल्लाह बेग के उस्ताद का नाम नजीर अहमद है। जाहिर सी बात है चैप्टर नंबर वन से ही पूछा है तो सबको तो आता ही होगा। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल सोलह नंबर पे, नजीर अहमद का ताल्लुक किस सिन्फ से है? तो नजीर अहमद का ताल्लुक नावल से है, क्योंकि नजीर अहमद जो है ना हम लोग क्लास टेंथ में पढ़ पढ़ लिए हैं ऑलरेडी। नजीर अहमद यह एक नावल निगार की हैसियत से फेमस हुए हैं, लेकिन मिर्जा फरहतुल्लाह बेग उनके जो शागिर्द हैं वो जो है ना खाका निगारी की वजह से फेमस हुए हैं। इसलिए आपसे ये नहीं पूछा जा रहा है कि नजीर अहमद की कहानी का, कहानी नहीं पूछा जा रहा है, डायरेक्ट पूछ रहा है नजीर अहमद के बारे में। मान लो मेरे बारे में आप कहानी बना रहे हैं तो आप उसको आ, क्या कह सकते क्या कह सकते हैं, मैं उर्दू पढ़ा रहा हूं तो आप उर्दू के बारे में ही ना देंगे। लेकिन आपका यहाँ पे जो चैप्टर का नाम है, चैप्टर का नाम है नजीर अहमद की कहानी कुछ मेरी कुछ उनकी जुबानी, तो वो चैप्टर है। अगर आपको जब भी पूछ दे नजीर अहमद की कहानी का ताल्लुक किससे है तो आप लोग बताएंगे कि यह एक खाका है। लेकिन नजीर अहमद, पर्सनली नजीर अहमद के बारे में पूछा है कि नजीर अहमद जो उर्दू अदब में जो फेमस हुए हैं, जाने जाते हैं, किस हैसियत से जाने जाते हैं, तो नावल निगारी की हैसियत से जाने जाते हैं। इसलिए आप लोग मारेंगे नजीर अहमद का ताल्लुक किस सिन्फ से है, तो नावल निगार, ऑप्शन नंबर डी पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल परफेक्ट होगा। जिन बच्चों का डाउट था वो भी क्लियर हो गया होगा। अगला सवाल सत्रह नंबर पे, मिट्टी का तेल किसका मजमून है? सर सैयद अहमद खान, ख्वाजा हसन निज़ामी, हाली और वजीर आगा। सब लोगों को पता है ख्वाजा हसन निज़ामी जो कि चैप्टर नंबर टू है, मिट्टी का तेल यह एक मजमून है और ये चैप्टर नंबर टू में है, इनके मुसन्निफ ख्वाजा हसन निज़ामी है, ठीक है। सवाल नंबर अठारह है, सैयद सुलेमान नदवी कहां पैदा हुए थे? ठीक है, गया, दरभंगा, दसना और पटना। तो याद रखेंगे ये जो है ना कहां पे पैदा हुए थे, दसना, नालंदा जिला में एक जगह का नाम है दसना, वहीं पे इनकी पैदाइश होती है सैयद सुलेमान नदवी की। अगला सवाल आपके पास उन्नीस नंबर पे, सआदत हसन मंटू कब पैदा हुए? ऑप्शन आपके पास उन्नीस सौ दस, उन्नीस सौ ग्यारह, उन्नीस सौ बारह, उन्नीस सौ चौदह। सही आंसर ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ बारह बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल आपके पास बीस नंबर पे, मौलाना अबुल कलाम आजाद का असल नाम क्या था? अब्दुल्ला, सलीमुद्दीन अहमद, मोहिउद्दीन अहमद और अब्दुल हक। सही answer option number C Mohiuddin बिल्कुल परफेक्ट होगा और इनकी पैदाइश हुई है अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में। अगला सवाल इक्कीस नंबर पे, गुबार खातिर क्या है? ऑप्शन आपके पास है अफसानवी मजमुए, शेरी मजमुए, नावल और खुतूत का मजमुआ। तो गुबार खातिर जो है ना ये एक खुतूत का मजमुआ है। गुबार खातिर के मुसन्निफ मौलाना आज़ाद है, ठीक है। ये चीज भी आप लोग जहन में बैठाते हुए चलेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला सवाल आपके पास सवाल नंबर बाईस है, यगाना चंगेजी कहाँ पैदा हुए? ऑप्शन है कलकत्ता, पटना, लखनऊ और दिल्ली। तो याद रखेंगे यगाना चंगेजी जो है ना ये भी एक अजीमाबादी थे, इसलिए हम लोग मारेंगे ऑप्शन नंबर बी पे, यानी पटना बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल तेईस नंबर पे, अंजुम के माना क्या है? तो अंजुम के माने होता है सितारा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल चौबीस नंबर में, मदाह के माने क्या है? तो मदाह के मानी तारीफ होता है। कसीदा में बताया गया है कि जिस नज्म में हुजू या की जाए तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? कसीदा कहते हैं। हुजू का मतलब किसी की खिंचाई करना, बुराई करना, मदाह का मतलब होता है तारीफ। ऑप्शन नंबर ए पे बिल्कुल टिक करेंगे, परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल पच्चीस पच्चीस नंबर पे, तशबीब किस सिन्फ शायरी का हिस्सा है? तो तशबीब जो है ना ये कसीदा से ही लिया गया है। ऑप्शन नंबर सी पे क्लिक करेंगे, बिल्कुल परफेक्ट होगा, कसीदा का ही हिस्सा है। अगला सवाल 26 नंबर पे, कौन सा जुज मर्सिया से मुताल्लुक रखता है? जुज का मतलब समझते हैं ना, जुज का मतलब हिस्सा, पार्ट, ठीक है। तो याद रखेंगे ऑप्शन है कौन सा जुज मर्सिया से ताल्लुक रखा है, कसीदा नहीं पूछ रहा है, ठीक है, यहाँ पे पूछ रहा है कि आप लोगों से मर्सिया। तो देखिए मदा और गुरेज ये दोनों सिन्फ जो है ना किससे ताल्लुक रखता है? तो कसीदा से ताल्लुक रखता है। बाकी हमद तो आप लोग जानते ही हैं, जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ और तौसीफ बयान की जाती है, उसको हम लोग हमद कहते हैं। और बीन जो है ना, बीन ये आ, याद रखना मर्सिया के अज्जाए तरकीबी, यानी मर्सिया के जो है ना टोटल आठ हिस्सा में इसको डिवाइड किया गया है और ये आठवां पार्ट है बीन, ठीक है। आठवां पार्ट क्या है? ये बीन है आपका। तो पूछा जा रहा है कौन सा जुज मर्सिया से ताल्लुक रखता है, यानी आ, कौन सा यहाँ पे जो हिस्सा है ना वो मर्सिया में इस्तेमाल किया जाता है, यूज किया जाता है, प्रयोग किया जाता है मर्सिया का, या फिर कौन सा पार्ट है। तो आप लोग याद रखना बीन है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल सत्ताईस नंबर पे, खुदा की तारीफ में जो नज्म लिखी जाती है उसे क्या कहते हैं? हम लोग अभी बताएं, खुदा की तारीफ में जो नज्म लिखी जाती है उसको हम लोग हमद कहते हैं। गजल का आखिरी शेर जिसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है या फिर लगाया जाए उसको हम लोग कहते हैं मक्ता। क्या कहते हैं? मक्ता कहते हैं। मक्ता का शेर में ही शायर जो है अपना नाम का इस्तेमाल करता है, यूज करता है। बहुत सारे नात खां को सुनते होंगे आप लोग और देखती भी होंगी कि जो लोग अपने से खुद से जो है ना नात लिखते हैं वो अपना नाम का इस्तेमाल करते हैं आखिरी वाला शेर में, उसी को हम लोग आखिरी वाला शेर को ही मक्ता का शेर कहते हैं, शुरू वाला शेर को मतला का शेर कहते हैं, ठीक है। उनतीस नंबर सवाल आपके पास, दर्ज ज़ैल में से, दर्ज ज़ैल में इसमें मुसग्गर कौन है? इसमें मुसग्गर से मुराद जिससे किसी चीज की छोटापन जाहिर हो। इसमें मुसग्गर को चुनने का आसान तरीका आप लोग ये सिर्फ एक ट्रिक याद रख लीजिए, लास्ट में आपका जो है ना चेहदर चा होगा ज्यादातर इसमें मुसग्गर में, हालांकि हर जगह अप्लाई नहीं होता है लेकिन ज्यादातर में अप्लाई होगा। बाकी आप लोगों को चेहदर चा वाला अगर दिख जाए इसमें मुसग्गर पूछते तो आप लोग मार देना इस पे बागीचा पे, या क्योंकि लास्ट में चेहदर चा है, ठीक है। इसमें मुसग्गर का पहचान ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जिससे किसी चीज की छोटापन जाहिर हो उसको हम लोग इसमें मुसग्गर कहते हैं, जिससे किसी चीज की बड़ापन जाहिर हो उसको हम लोग इसमें मुकब्बर कहते हैं। मान लो एक बड़ा सा थाल हो गया उसको इसमें मुसग्गर कहेंगे, एक छोटा सा थाली हो गया उसको हम लोग इसमें मुसग्गर कहेंगे, बड़ा सा थाल को मुकब्बर कहेंगे, ठीक है ना। इसी तरह जब मान लो किताब हो गया, किताब आपका बड़ा हो गया, इसको हम लोग इसमें मुकब्बर कहेंगे। किताबचा छोटा वाला जो डिक्शनरी, पॉकेट डिक्शनरी रखते हैं उसको हम लोग किताबचा कहते हैं, वो आपका इसमें मुसग्गर हो जाएगा। कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा आप लोगों का। अगला सवाल तीस नंबर पे, हुक्म की जमा क्या होगी? तो हुक्म की जमा होती है अहकाम, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट जाएगा। अगला सवाल इकतीस नंबर पे, इनमें से कौन सा लफ्ज मुज़क्कर है? मुज़क्कर समझते हैं आप लोग, मुज़क्कर से मुराद लड़का जात पुल्लिंग, ठीक है, और मुअन्नस से मुराद स्त्रीलिंग लड़की जात। फाइनली इसका सही आंसर हो जाएगा मुज़क्कर जो है ना, नफरत आपका मुअन्नस है, नफरत हमें हो गई, मोहब्बत हो गई, उल्फत मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरा आका का रोजा मदीने में है। हम लोग इस्तेमाल किए मेरी उल्फत मुअन्नस के सेंस में। फाइनली पहाड़ जो है ना, पहाड़ बड़ा है, पहाड़ छोटा है, इस तरह से हम लोग मुज़क्कर के सेंस में इस्तेमाल कर रहे हैं। पहाड़ को मुज़क्कर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी पहाड़। ठीक, अगला सवाल बत्तीस नंबर पे, घबराना का हासिल मसदर क्या होगा? तो घबराना से हासिल मसदर होता है घबराहट, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल तैंतीस नंबर पे, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूं क्या हूं, खुद आ, खुदा ही जाने यगाना मैं कौन हूं क्या हूं, इसमें यगाना क्या है? तो यगाना चंगेजी जो है ना इस्तेमाल किया है, यगाना का तखल्लुस इस्तेमाल किया है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल चौंतीस नंबर पे, वह कल मुझसे मिलने आया था, यह जुमला किस जमाने से ताल्लुक रखता है? ठीक है, या फिर रखता, हाँ रखता है, तो आपके पास ऑप्शन है मुस्तकबिल, माजी, हाल और माजी तमन्नाई। हाल यानी जो प्रेजेंट हो, जो मौजूदा चल रहा हो, और मुस्तकबिल यानी आने वाला जमाना जो कि फ्यूचर हो, ठीक है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, मुस्तकबिल कहते हैं। माजी जो कि भूतकाल, इसी को हम लोग पास्ट कहते हैं। यानी यहाँ पे पता चल रहा है वह कल मुझसे मिलने आया था, ठीक है, आया था है ना, लास्ट में देखो था का पहचान, यहाँ देखिए वह कल मुझसे मिलने आया था, था आ गया माजी, कल आया था, पास्ट की बात की जा रही है, माजी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल परफेक्ट। अगला सवाल पैंतीस नंबर पे, आगाज की जिद क्या होगी? तो आगाज का मतलब होता है शुरुआत, अंजाम का मतलब उसका हस्र यानी आखिरत, यानी शुरुआत, यानी आपने जो किसी काम का आगाज किया तो उसका तो अंजाम भी होना है ना, कि आपने शुरू जब किया है कुछ गलत करना या फिर कुछ अच्छा करना, उसका अंजाम भी, उसका परिणाम भी तो मिलेगा, उसी को हम लोग कहेंगे आगाज का मतलब शुरुआत, अंजाम का मतलब उसका आखिरत, परिणाम वाला चीज। ठीक है, अगला सवाल छत्तीस नंबर पे नौ दो ग्यारह होना आ, क्या है? ठीक है, तो आप लोग बताएंगे कि नौ दो ग्यारह होना जो है ना, जिसके लास्ट में भी ना आ जाए, इस तरह का मुहावरा या फिर ज़रबुल इमसाल की तरह अगर कहावत करे दिख जाए, लास्ट में ना आ जाए, तो आप लोग बिला झिझक किस में मारेंगे, मुहावरा में मारेंगे, ऑप्शन नंबर भी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। जुमला, कहावत, मकूला थोड़ा सा इस तरह से मैच होता है, लेकिन इन तीनों में फर्क करने का आसान तरीका यह है, ना आएगा तो आप लोग मारेंगे मुहावरा पे, ठीक है ना। अगला सवाल सैंतीस नंबर पे, इनमें से कौन सा जुमला दुरुस्त है, यानी कौन सा जुमला सही है? तो मैं जा रहा हूं, ये जुमला सही है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल परफेक्ट। अगला सवाल अड़तीस नंबर पे, जाहिद क्रिकेट खेल रहा है, इस यह जुमला की कौन सी किस्म है? अमरिया, इस्तिफहामिया, खबरिया। जाहिद के बारे में आप लोग किसी को खबर दे रहे हैं, इत्तला कर रहे हैं कि जाहिद क्रिकेट खेल रहा है, ये जुमला जो है ना खबरिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट है। अगला सवाल उनचालीस नंबर पे, निशान औकाफ में वक्फा का मतलब क्या होता है? तो वक्ता वक्फा का मतलब होता है मुख्तसर ठहराव। वक्फा का मतलब क्या होता है? कोमा को ही हम लोग कहते हैं वक्फा। इस तरह का आप लोगों का होगा, ये हो जाएगा आप लोगों का वक्फा का पहचान। इसका मतलब होता है मुख्तसर ठहराव। एक होता है आ, आ, सिकता, सिकता का मतलब होता है तवील ठहराव। ये दोनों चीज पूछा जाता है, आप लोग ऑप्शन नंबर बी पे टिक करेंगे, बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल चालीस नंबर पे, दर्ज ज़ैल में इसमें मारफा कौन है? इसमें मारफा यानी इसमें खास कौन है? तो आप लोग मारेंगे कि सर महल तो आम हो जाएगा, क्योंकि कोई भी महल आ सकता है, महल में खानदान में भी किसी का भी खानदान आ सकता है, इमारत में भी कोई भी इमारत आ सकता है। लेकिन अगर बोल दें ताजमहल, ताजमहल से मुराद एक ही ताजमहल जो कि दिल्ली में है, ठीक है, सॉरी जो कि आगरा में है, और जिसके बानी जिसको बनाए हैं शाहजहां, ठीक है। तो फाइनली ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा।
अगला सवाल इकतालीस नंबर पे जदीद की जिद क्या होगी? तो जदीद की जिद जो है ना आप लोगों का कदीम हो जाएगा। कदीम का मतलब होता है पुराना, जदीद का मतलब होता है नया, इसलिए उसका ऑपोजिट अजदाद जिद विलोम शब्द कदीम हो जाएगा। अगला सवाल बयालीस नंबर पे, वह नाम जो किसी खूबी या बुराई की बिना पर अवाम की तरफ से दिया जाता है क्या कहलाता है? तो उसको हम लोग लक़ब कहते हैं। जो नाम जो है ना आप कुछ अच्छा काम करते हैं फिर बुरा काम करते हैं, किसी अवाम की तरफ से या फिर किसी लोगों की तरफ से पड़ जाता है, वैसे नाम को हम लोग लक़ब कहते हैं। उम्मीद करेंगे अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगला सवाल तैंतालीस नंबर पे, मेरे वालिद बहुत खुश अखलाक है, इस जुमला में साबिका क्या है? याद रखेंगे यहाँ पे हम लोगों को सबसे पहले मुरक्कब अल्फाज खोजना पड़ता है, यानी मुरक्कब अल्फाज में जो लफ्ज शुरू में आता है वो वाला लफ्ज को हम लोग साबिका कहते हैं। देखिएगा मेरे वालिद बहुत खुश अखलाक है, इस जुमला में साबिका क्या है? खुश अखलाक में खुश जो है ना शुरू में आया है, ये आपका साबिका हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। ये सारी चीजों को सारे आ, आ, सारी चीजों को हम लोग अच्छे से ग्रामर वाली सेक्शन में पढ़ाए हैं, यहाँ पे थोड़ा सा फास्ट करना पड़ रहा है। सारी चीजें अगर यहाँ पे हम लोग पढ़ा देंगे तो क्लास जो है काफी लॉन्ग हो जाएगी, ठीक है ना। इसलिए आ, सारा चीजें सारी चीजें हम लोग अच्छे से डिटेल के साथ में और विस्तार के साथ में आप लोगों को नहीं समझा रहे हैं, लेकिन जहां तक पॉसिबल है आप लोगों को समझाते हुए चल रहे हैं, ठीक है ना। चौवालीस नंबर सवाल, इनमें से कौन सा लफ्ज मुअन्नस है? मुअन्नस यानी स्त्रीलिंग, तो फाइनली आपका सही आंसर हो जाएगा किताब। बाकी स्कूल, उस्ताद, कलम, ये तमाम जो है ना ये उर्दू डिक्शनरी के हिसाब से ये तमाम तीनों जो है मुज़क्कर है। बाकी किताब जो है ना मुअन्नस है। मेरी किताब, मेरी किताब नहीं है, यह मेरी किताब है, इस तरह से हम लोग मुअन्नस के सेंस में इस्तेमाल करते हैं। कफगीर क्या है? तो कफगीर याद रखना जिससे किसी हथियार का इल्म हो उसको हम लोग इसमें आला कहते हैं। कफगीर जो है ना ये एक हथियार है जो कि किचन रूम में इस्तेमाल किया जाता है। आप लोग देखिएगा इसमें आला, इसमें मुकब्बर, इसमें मारफा, इसमें ज़र्फ, ऑप्शन नंबर भी होगा इसमें आला, क्योंकि हथियार से इल्म हो तो आप लोग मारना इसमें आला में, ठीक है, या फिर किसी काम करने का आला हो उसी को हम लोग इसमें आला कहते हैं। अगला सवाल 46 नंबर क्वेश्चन, दर्ज में कौन सा नाम उर्फ कहलाएगा? उर्फ आप लोगों का फखरू हो जाएगा। उर्फी नाम वैसा नाम को कहते हैं जो असल नाम के अलावा किसी दूसरे नाम से प्रचलित हो जाए, फेमस हो जाए, वैसे नाम को हम लोग उर्फी नाम कहते हैं। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल सैंतालीस नंबर पे, खासामा के मानी क्या है? तो खासामा के मानी होता है खाना पकाने वाला। ऑप्शन देख लीजिए, मरीज, सामान बेचने वाला, खाना पकाने वाला, ऑप्शन नंबर सी यानी खाना पकाने वाला बिल्कुल परफेक्ट होगा। अगला सवाल 48 नंबर पे, आखिर की जिद क्या होगी? तो आखिर की जिद जो है ना आप लोगों का अव्वल हो जाएगा। अव्वल का मतलब शुरू, आखिर का मतलब आखिर, ठीक है। तो फाइनली आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगा। अगला सवाल आपके पास 49, ऊंट के मुंह में जीरा, इसका मतलब क्या होता है? तो ऊंट के मुंह में जीरा का मतलब होता है जरूरत से बहुत कम मिलना। ये एक ज़रबुल इमसाल है, इसको हम लोग हिंदी में कहावत भी कह सकते हैं, ठीक है। तो जरूरत से बहुत कम मिलना, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल परफेक्ट होगा। आखिरी सवाल है आपके पास 50 नंबर क्वेश्चन, किस लफ्ज का मानी हंसाने वाला होता है? तो मस्करा का मानी होता है हंसाने वाला। फाइनली 2019 में, कब 2019 में जो है ना आप लोगों का जो क्वेश्चन की तादाद था टोटल 50 क्वेश्चन पूछा गया था। 50 क्वेश्चन आप लोग बताना 50 में से आप लोगों का कितना सही हुआ। अगर आप लोग चाहते हैं वाकई में इसका कंप्लीट पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करना, पूरे साल पूरे ईयर का जितने भी साल का अब तक एग्जाम हो चुका है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को लेना चाहते हैं, आज ही डाउनलोड कीजिए ए एस Urdu Education नाम से एप्लीकेशन, वहां पे आप लोगों को कंप्लीट नोट्स पीडीएफ प्रोवाइड करा दिया जाएगा, दे दिया जाएगा। काफी कम फी रखा गया काफ़ी कम फी रखा गया है। या फिर हमारे नंबर पे आप लोग कॉन्टैक्ट कर लेना nine five zero eight two one four seven six zero. Screen पे भी आप लोगों को चलता हुआ दिख रहा होगा, आप लोग देख लीजिए एक बार, ठीक है ना। बाकी क्लास आप लोगों को कैसा लगा जरूर फीडबैक दीजिएगा। आप लोगों का एक फीडबैक जो है ना मुझे एक मोटिवेट करता है, लगता है कि वाकई में मैं जो पढ़ा रहा हूं बच्चों को अच्छा लग रहा है फिर खराब लग रहा है। ये फीडबैक आप लोग देते हैं तो वहां से एक चीज का आइडिया मुझे मिल पाता है। बहरहाल आप लोगों को क्लास अगर अच्छा लगा है उस हिसाब से कमेंट करें, खराब लगा उस हिसाब से कमेंट करें, क्लास अच्छा लगा अपने तमाम दोस्तों के पास क्लास को शेयर करना है। मिलते हैं हम लोग फिर से एक अगली सेशन में अगली क्लास में, तब तक के लिए खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज एंड जय हिंद, जय Bharat, take care, bye bye.